हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ imli ki khatti meethi chutney की रेसिपी। ये ना घर पे बहुत आसानी से बन जाती है, बहुत ही अच्छी और गाढ़ी बनती है खट्टी मीठी फ्लेवर के साथ। सबसे अच्छी बात क्या है कि इसे ज़्यादा बनाकर आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। कभी भी आप चाट, dahi bade, बताशे पर इसको यूज़ कर सकते हैं। ये chutney हम आपको बिल्कुल माली स्टाइल बनाकर दिखाएंगे, जैसे कि हम शादी पार्टीज में खाते हैं। सबसे पहले हम आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा देते हैं, ताकि जब आप इसको बनाएं तो आपको बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो और एक बहुत ही अच्छी जायकेदार ये बनके तैयार हो। तो यहाँ हमने 200 ग्राम imli लिया है, जिसको हमने भिगो कर रख दिया था। तो imli को भिगो हुए तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं। और मसालों में लिया है हमने हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सौंफ, दो लाल मिर्च। तो ये कम तीखी वाली मिर्च है, अगर तीखी वाली है तो आप एक मिर्च लो। एक दालचीनी का टुकड़ा, सात से आठ काली मिर्च। तो 200 ग्राम हमने गुड़ लिया है, जिसको हमने छोटे पीसेस में कर लिया है। 200 ग्राम हमने चीनी ली है। तो मान लीजिए जैसे परफेक्ट chutney बनाना चाहते हैं तो गुड़ और शुगर हमारी बराबर होनी चाहिए, जितना हमारा गुड़ है उतना ही हमारी चीनी होनी चाहिए। और इसके बाद हमने लिया है रेड फ्रूट कलर, एक अच्छे कलर के लिए। और ये लिया है सबसे लास्ट इंग्रेडिएंट्स दो इंच का सौंठ का टुकड़ा, यानी सूखा अदरक। पहले हमें क्या करना है, इन मसालों का हमें पाउडर बनाना है और उसको छान लेना है। सबसे पहले हम imli को हाथ से कुचल लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको बड़े बर्तन में छान कर रख लेंगे। तो chutney बनाने के लिए हमें लेनी है कढ़ाई या भगोना। तो इसमें हम three tablespoon oil add कर रहे हैं। तो यहाँ सरसों का तेल ऐड नहीं करना है, फ्लेम को कर देंगे ऑन। जैसे ही हल्का सा तेल गर्म हो जाएगा उसमें हम ऐड कर देंगे आधा कप पानी। फिर इसमें हम अपना गुड़ ऐड कर देंगे और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। जैसे ही गुड़ हमारा मेल्ट हो जाएगा उसमें हम ऐड कर देंगे शुगर। तो पाँच मिनट इसको ऐसे ही कुक करना है जब तक कि शुगर हमारी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और इसमें एक अच्छा बॉईल ना आ जाए। पाँच मिनट के बाद चीनी और गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गई है, यानी घुल गई है। और इसमें देखिए बॉईल भी बहुत अच्छे से आ गया है। अब इस प्रोसेस पे हम imli का pulp ऐड कर देंगे जो हमने छान कर रखा था, उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर उसको कुक करना है, हाई फ्लेम पर नहीं करना है। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद इसमें हम ऐड कर रहे हैं पाउडर मसाले जो हमने पीस कर रखे हैं और साथ ही ऐड कर रहे हैं हम हाफ टी स्पून नमक। तो ये मैंने नॉर्मल नमक लिया है और ये लिया है मैंने दो पिंच रेड फ्रूट कलर। तो थोड़े से पानी में इसको घोल लेंगे और इसको भी हम chutney में ऐड कर देंगे। तो ये देखिए फ्रूट कलर सिर्फ एक अच्छे कलर के लिए ऐड किया जाता है, अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हम आपको बिल्कुल माली स्टाइल बनाकर दिखा रहे हैं तो वो इस कलर का यूज जरूर करते हैं। आप यहाँ ऑरेंज कलर भी ले सकते हैं। तो देखिए इस chutney को हमें जब तक पकाना है जब तक कि chutney हमारी गाढ़ी साइड पे ना आ जाए। तो ये देखिए chutney हमारी गाढ़ी हो गई है और ये देखिए फ्लेम को हम बंद कर देंगे। तो पाँच छह मिनट के बाद आप देख सकते हैं chutney हमारी गाढ़ी हो गई है। फ्लेम को कर देंगे हम बंद। अब chutney को हम ठंडा करने के लिए रख देते हैं, क्योंकि chutney ठंडी होने के बाद थोड़ी और ज्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो ये देखिए, ये देखिए imli की हमारी khatti meethi chutney ठंडी हो गई है। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, स्पून पर ही आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर के साथ हमारी ये chutney बनी है। इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बिल्कुल जेल जैसी हमारी ये chutney बनकर तैयार हुई है। तो इस chutney में अगर आप चाहें तो अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, टू टेबल स्पून घी लेना है और या ऑयल जो भी आप यूज़ करते हो उसमें ड्राई फ्रूट को कुछ सेकंड रोस्ट करना है और इस chutney में मिक्स करना है। और अगर आप इस chutney को लंबे समय तक स्टोर करके रख रहे हो तो इसमें ड्राई फ्रूट ऐड ना करें, बस उसमें ही ऐड करें जितना कि आप इसको यूज़ करें। फ्रूट उसमें ही ऐड करें जितना कि आप chutney यूज़ कर रहे हैं। क्या होता है, ड्राई फ्रूट ऐड करने से chutney हमारी जल्दी ख़राब होने लगती है, इसलिए मैंने इसमें ड्राई फ्रूट ऐड नहीं किया है। इस chutney को बनाना बहुत आसान है। ये chutney हमने बिल्कुल माली स्टाइल आपको बनाकर दिखाई है, जैसे कि आप शादी पार्टी में खाते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं हम एक अच्छी मज़ेदार रेसिपी के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।